Good evening everybody and welcome to Kreatryx channel my dear friends, we are live again. तो हम लोग वापस आ चुके हैं लेक्चर टू के लिए, जिसका आप सभी लोगों को इंतजार था, और आज से हम लोग पहली यूनिट स्टार्ट करने वाले हैं। आज से हम लोग पहली यूनिट स्टार्ट करने वाले हैं, that is the introduction to transmission line. Introduction to transmission line, ठीक है। और आज के लेक्चर में आपको काफी ज्यादा मजा आने वाला है, काफी चीजें सीखने मिलने वाली हैं, बहुत बढ़िया तरीके से एंजॉय करेंगे आज का लेक्चर। तो चलिए स्टार्ट किया जाए। तो मेरे भाई सबसे पहले let me introduce myself for my friends who are meeting me for the first time. My dear friends, my name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded the President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore, and till date I have taught more than 1 lakh student in the online and the offline classes, and presently I am working as a director at Unacademy for GATE department. But that is not the reason why I am here. हम लोग यहाँ पे क्यों हैं, हम लोग क्यों इकट्ठा हुए हैं? Because we want to get the top rank in GATE and ESE. और आपकी उस टॉप रैंक के लिए मैं डेली आपसे मिलने आता हूं सात बजे, और आपके लिए लेके आता हूं कुछ नए कंसेप्ट, कुछ नई नॉलेज, और हम लोग पढ़ते हैं नए से नए सब्जेक्ट्स। कंट्रोल सिस्टम हमने कवर किया, डिजिटल, मशीन, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, और अब हम आ पहुंचे हैं power systems पे। और आज कायदे से आपके power systems की Transmission Line की शुरुआत होने वाली है मेरे भाई। तो हमने एकदम रेवोल्यूशनाइज कर दिया है गेट और ईएसई की फील्ड को। हम लोग कंप्लीट सिलेबस यूट्यूब पे करा रहे हैं, जैसा ना आज तक पहले कभी हुआ और ना शायद आगे कोई कर पाएगा, ठीक है। तो हम लोगों ने कंप्लीटली, कंप्लीटली चेंज कर दिया सिनेरियो, और जो बच्चे पहले सोच भी नहीं पाते थे कि वो लोग टॉप रैंक लाएंगे, आज वो लोग एक सपने के साथ जी रहे हैं कि सर हमें भी टॉप रैंक लाना है, आप पढ़ाओ, आप जितना पढ़ाओगे हम आएंगे। और ये पावर किस, किसने दिया है? इस Kreatryx चैनल ने। अब देखो मेरे भाई, अगर आप लोगों का सपना है एक टॉप रैंक लाने का, तो ये लिंक जरूर विजिट करना। ये लिंक विजिट करने से पहले डाउनलोड कर लेना Unacademy लर्निंग ऐप, क्योंकि Unacademy लर्निंग ऐप पे इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर लाइव पढ़ा रहे हैं, फ्री क्लासेस ले रहे हैं, मैं और मेरे जैसे सारे टीचर्स। इसके अलावा मेरे भाई, इसके अलावा मेरे भाई आपको Unacademy लर्निंग ऐप पे मिलती हैं live quizzes, live quiz, live competition और free test series. Free test series भी मिलती है। अब इतना कुछ जब फ्री मिल रहा है मेरे भाई, तो ऐप आज ही मोबाइल में डाउनलोड कर लेना अपने प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप। ऐप डाउनलोड करने के बाद आप इस लिंक पे जाएंगे tinyurl.com/ankitese। इस लिंक पे आपको मिलेंगी मेरी सारी क्लासेस जो अभी तक हो चुकी हैं या जो आगे होने वाली हैं। जो आगे होने वाली हैं वो आपको मिलेंगी अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में।
जैसे मैं अभी डेली दोपहर साढ़े बारह बजे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगवा रहा हूं और शाम को साढ़े आठ बजे बीजेटी के एम्पलीफायर करा रहा हूं। आज शाम को साढ़े आठ बजे मैं बीजेटी एम्पलीफायर के क्वेश्चन कराने वाला हूं, तो आप उसका भी हिस्सा बन सकते हो। लिंक आपको मिल जाएगा अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में। इसके अलावा कई सारी क्वेश्चन सीरीज आपको मिल जाएंगी, नेटवर्क की क्वेश्चन सीरीज मिलेगी, सिग्नल की क्वेश्चन सीरीज मिलेगी और power systems में प्रोटेक्शन, स्टेबिलिटी, टीएनडी, ये सारी चीजें आपको power systems में मिल जाएंगी। तो इतना कंटेंट मेरे भाई ऑलरेडी प्रेजेंट है, अगर आप जाते हो और that is freely available, पूरा फ्री है। एक बार विजिट करके देखो ये वाला लिंक। और देखो प्लस पे आओगे तो और मजा आ जाएगा। क्यों मजा आ जाएगा मेरे भाई? क्योंकि प्लस पे मिलता है आपको लाइव क्लासेस डेली, ठीक है, बैच की फॉर्म में प्रॉपर बैचेस मिलते हैं, डेली प्रैक्टिस पेपर मिलता है होमवर्क के लिए, ठीक है, वीकली टेस्ट होता है जिससे आपकी परफॉर्मेंस जज हो। इसके अलावा टेस्ट सीरीज मिलती है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलते हैं, और क्या मिलता है इतनी सब चीजों के साथ और क्या मिलता है, क्रैश कोर्स, क्रैश कोर्स। और अभी तो हम लोग मैराथन कोर्स भी प्लान कर रहे हैं और इस मंडे से डाउट सॉल्विंग बैच भी स्टार्ट कर रहे हैं। तो प्लस पे अगर कोई बच्चा है और उसको कोई भी डाउट है तो सारे टॉप एजुकेटर उसके डाउट क्लियर करेंगे। ऐसा सिर्फ एक जगह हो सकता है, Unacademy प्लस। और मेरे भाई बहुत जल्द इसका प्राइस बढ़ने वाला है, ठीक है, बहुत जल्द इसका प्राइस बढ़ने वाला है, तो अगर लेने का सोच रहे हो तो अभी ले लो, आगे चल के पछताओगे। और आइकॉनिक में, आइकॉनिक में तो सोने पे सुहागा है, यहां आपको मिल जाएगा एक पर्सनल कोच। तो जितने सवाल आप मुझसे पूछते हो सर कितना पढ़ें, कहां से पढ़ें, क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, ये सब आपको आइकॉनिक में बताएगा पर्सनल कोच। और आपके टेस्ट सीरीज के सब्जेक्ट्स देख के, एनालिसिस देख के आपको ये भी बताएगा कि कहां आप लैक कर रहे हो और कहां आप स्ट्रांग हो। इसके अलावा study material extra, study planner extra और एक्सपर्ट गाइडलाइंस, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी आइकॉनिक Subscription में। और गजब की बात यह है यूट्यूब के लिए कल से हम स्टार्ट कर रहे हैं crash course. Every Saturday Sunday आठ आठ घंटे आपकी क्लास लगेगी क्रैश कोर्स की। और कल से मैं स्टार्ट कर रहा हूं मशीन का क्रैश कोर्स। तो देखो मेरे साथ जुड़ोगे, यहां power systems चल रहा है, स्पेशल क्लास में करा रहा हूं मैं पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन, और कल से यूट्यूब पे करा रहा हूं मशीन। सारे कोर सब्जेक्ट बहुत तगड़ी तरीके से तैयार हो जाएंगे। बस एक बार यह है कि आपको कमिटेड वे में मेरे साथ लगे रहना पड़ेगा। चलो फिर शुरू किया जाए। तो आज का टॉपिक है मेरे भाई हमारा Transmission Line. Transmission Line आप लोग अपने चारों तरफ हमेशा देखते होंगे, जो आपके टावर्स पे लगी होती हैं, always transmission lines are present. तो ये जो वायर्स आपको दिख रही है ना टावर्स के बीच में, ये जो मेरे भाई वायर्स आपको दिख रही हैं, these are transmission line. और आपको ये तो आप लोगों ने सुना ही होगा बचपन से कि भैया इन्हें टावर कहते हैं, तो these are towers.
अब आप इस यूनिट के अंदर ये टावर्स और Transmission Line से जुड़ी सारी बातें सीखने वाले हो। टावर्स और Transmission Line से जुड़ी सारी बातें आप सीखने वाले हो कि Transmission Line कैसे काम करती है, क्या उसके पैरामीटर्स होते हैं, टावर के क्या पैरामीटर्स होते हैं, सारी चीजें, सारी चीजें हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, सारी चीजें एकदम डिटेल में पढ़ने वाले हैं मेरे भाई, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अपना Transmission Line का सफर। और आज तक अगर आपने power system में कुछ भी नहीं पढ़ा तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मैं हूं, सब चीजें बेसिक से पढ़ाऊंगा। और आज power system की पहली यूनिट की ऑफिशियल स्टार्टिंग है। नोट्स मिलेंगे कल और आज वाले नोट्स आज मैं आप लोगों को दे दूंगा, टेंशन मत लो और ध्यान दो, ठीक है। और क्रैश कोर्स की टाइमिंग के लिए एक बार हमने जो क्रैश कोर्स लॉन्च का वीडियो बनाया था वो देख लेना। कल साढ़े चार से साढ़े छह मेरी क्लास है, सात से नौ विशाल सर की क्लास है, उससे पहले भीमा शंकर सर की क्लास और कामेश सर की क्लास है मॉर्निंग में, ठीक है। कोई रेफरेंस बुक की जरूरत नहीं है जब मैं पढ़ा रहा हूं। चलो अब मेरे भाई Transmission Line देखो होती क्या है। Transmission Line एक लिंक होता है दो बसेस के बीच में जो करंट या पावर को कैरी करता है, जो करंट या पावर को कैरी करता है, that is a transmission line. अब ऐसा समझो Transmission Line नेटवर्क की एक ब्रांच जैसा है। तो सर ये बस क्या होता है, क्या ये वही बस है जिसमें हम चल के जाते हैं, जिसके अंदर हम बैठ के जाते हैं? नहीं मेरे भाई, उस बस की बात नहीं कर रहा हूं, तुम्हारी पैसेंजर बसेस की बात नहीं कर रहा हूं। बस होती है power system की एक नोड। अब आप नेटवर्क के अंदर, आप नेटवर्क के अंदर नोड तो समझते होगे, वही नोड है आपकी बस, और उस नोड को लिंक करने वाली जो वायर है that wire is a transmission line. तो Transmission Line कुछ भी नहीं है, it is just a wire which connects two buses in a power system. और ये वायर क्या करती है, ये करंट और पावर कैरी करती है एक बस से दूसरी बस तक, ये करंट या पावर लेके जाती है। जैसे मैंने आपको कल बताया भी था कि भाई कई बार क्या होता है कि कुछ एरियाज अपने power system में ऐसे हैं जहां पे पावर की कमी है, कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पावर ज्यादा है। तो अब ये पावर को ट्रांसफर तो करना पड़ेगा ना। अब पावर अगर इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसफर करनी है तो वायर से ही होगी, और वो वायर कौन है, वो है Transmission Line, ठीक है। और मैंने आपको यह भी बताया था 1998 के अंदर पावर ग्रिड स्टैब्लिश हुई थी, जिसने ये पूरा Transmission Line का, पूरा Transmission Line का प्रोजेक्ट लिया था और ट्रांसमिशन लाइंस का पूरा सिस्टम, पूरा power system नेटवर्क रेवोल्यूशनाइज किया था, ठीक है मेरे भाई। तो Transmission Line को कुछ भी मत समझो अभी के लिए, बस ये मान लो एक वायर है जो दो बसेस या दो नोड्स को आपस में कनेक्ट करती है।
अब ये वायर जब करंट लेके जा रही है मेरे भाई, तो ये करंट कौन ले जा सकता है? ये ले जा सकता है एक कंडक्टर। करंट कैरी कौन कर सकता है? सिर्फ और सिर्फ एक कंडक्टर। अब वो कंडक्टर कौन हो सकता है? एल्यूमिनियम, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड। अब मेरे भाई सोने चांदी की तार तो बनाओगे नहीं, सोने चांदी की तार तो बनाओगे नहीं, नहीं तो भले ही पब्लिक को शौक लग जाए लेकिन पब्लिक उतार के ले जाएगी। ये कौन सी कंट्री है? ये कौन सी कंट्री है? इंडिया है मेरे भाई, इंडिया। यहां लोग कॉपर की वायर ना छोड़ें, गोल्ड सिल्वर तो बड़ी बात है, समझ रहे हो? गोल्ड सिल्वर तो बहुत बड़ी बात हो गई, आयरन की वायर, एल्यूमिनियम की वायर तक चोरी हो जाती है। तो इसीलिए मेरे भाई बात यह आती है कि हम लोग कौन सा मटेरियल प्रेफर करेंगे, <coughs> ठीक है। तो इसीलिए हमारे पास कंडक्टिंग मटेरियल में चार बड़े कंडक्टर होते हैं, एल्यूमिनियम, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड। ये चार बड़े मटेरियल हैं, लेकिन इनमें से प्रेफर कौन सा करेंगे? तो अब आप लोग मुझे ये बताओ, जैसे ये अपना जूजू जूजू सोच रहा है कौन सा मटेरियल प्रेफर करें मेरे भाई, बिल्कुल कंफ्यूजन में पड़ गया ये लड़का। अब बताओ कौन सा मटेरियल आप लोगों के हिसाब से प्रेफर करना चाहिए, किस मटेरियल से Transmission Line हमें बनानी चाहिए, बताओ भाई। तो मुझे दो तीन लोग बोल रहे हैं एल्यूमिनियम, एक लड़का आया है कॉपर, आदित्य नारायण कॉपर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ज्यादातर जनता बोल रही है एल्यूमिनियम। तो सही जवाब aluminium is preferred over other materials, aluminium को ही ज्यादा प्रेफर करते हैं। अब ऐसा क्यों करते हैं? मटेरियल हल्का है, मटेरियल सस्ता है, मटेरियल की रेजिस्टिविटी ज्यादा है और कोरोना इसके अंदर कम है। अब बात है मटेरियल हल्का है, इससे क्या भला होने वाला है? मटेरियल हल्का है तो क्या भला होगा भाई? टावर के ऊपर Transmission Line टांगोगे, जब कोई भी चीज आप हैंग करने वाले हो तो उसका वेट जितना कम रहे उतना बेहतर है, otherwise tower will not be mechanically stable. अगर आप चाहते हो आपका टावर मैकेनिकली स्टेबल रहे तो उस पे आपको वजन कम डालना पड़ेगा, तो एक लाइट मटेरियल आपको लेना चाहिए, दैट शुड बी एल्यूमिनियम। अब भाई Transmission Line की लेंथ होती है 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 500 किलोमीटर। इतनी लंबी लाइन अगर बनाओगे, अगर इतनी लंबी आप लाइन बनाओगे तो मेरे भाई मटेरियल सस्ता होना चाहिए, मटेरियल शुड बी चीप, क्योंकि कॉपर, गोल्ड या सिल्वर से अगर इतनी लंबी लाइन बना दी तो उसकी कॉस्ट बहुत हाई आ जाएगी। अब मैंने आपको एक चीज पहले भी बताई थी, कॉस्टिंग का फंडा क्या होता है, ठीक है। कॉस्टिंग का फंडा क्या होता है कि जितनी भी कॉस्ट power systems के अंदर इन्वेस्ट होगी वो कॉस्ट आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल के अंदर रिफ्लेक्ट होगी, वो कॉस्ट आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल के अंदर रिफ्लेक्ट होगी। अब मेरे भाई जब वो कॉस्ट आपके बिल के अंदर जुड़ के आने वाली है तो हम लोग, हम लोग वो कॉस्ट बियर सिर्फ कब करेंगे? हम लोग ये कॉस्ट सिर्फ तब बियर करेंगे जबकि कॉस्ट कम से कम हो।
इसीलिए power systems वालों को भी क्या करना पड़ता है, they have to minimise the cost, they have to minimise the cost. देखो लाइफ में कभी भी कोई भी सिस्टम डिजाइन कर लेना, उसकी कॉस्ट मिनिमम रखोगे तभी, तभी आपका सिस्टम मार्केट के अंदर सस्टेनेबल होगा और मार्केट के अंदर कोई परचेज करेगा। तो कॉस्ट तो आपको मिनिमम रखनी ही रखनी है, ठीक है। तो lower cost is a very big factor, क्योंकि मेरे भाई आप इतना बड़ा सिस्टम, इतनी लंबी लाइन बना रहे हो कि महँगी कॉस्ट अफोर्ड नहीं कर सकते। अब देखो अगला है मोर रेजिस्टिविटी देन कॉपर। अब मेरे भाई आपको ऐसा लग रहा होगा कि रेजिस्टिविटी ज्यादा होना तो नुकसानदायक है, आपको ये लगेगा रेजिस्टिविटी ला-, अ, ज्यादा होना नुकसानदायक है, इससे फायदा क्या है। और सर तो ऐसे लिख रहे हैं, सर तो ऐसे लिख रहे हैं कि भाई ये तो प्रेफरेंस है, मतलब ये तो प्रेफर्ड है। अब ऐसा क्यों? देखो ये मैं समझाता हूं पॉइंट, ध्यान से समझते जाना मेरी बात। सॉरी ग्रेटर आएगा, ठीक है। अब मैं यहां पे देखो क्या कहता हूं, मैं ये कहता हूं मेरे भाई ध्यान से समझना कि फॉर सेम रेजिस्टेंस, अगर एल्यूमिनियम और कॉपर का रेजिस्टेंस सेम चाहिए तो आप क्या करोगे, rho aluminium into L into A aluminium. अब आप कहोगे सर दोनों तरफ लेंथ क्यों सेम रख दी है? अब मेरे भाई मान लो बैंगलोर से हैदराबाद की Transmission Line है, अब वो एल्यूमिनियम से बने या वो कॉपर से बने, एल्यूमिनियम से बने या कॉपर से बने, उसकी लेंथ तो सेम रहेगी, लेंथ तो मेरे भाई सेम रहेगी। तो यहां से लेंथ तो कट गई। अब यहां से क्या आया, area aluminium by area copper is rho aluminium by rho copper. लेकिन अभी आपने बोला एल्यूमिनियम का रेजिस्टिविटी ज्यादा है तो ये वन से ज्यादा आ गया, वन से ज्यादा आ गया मेरे भाई, तो एल्यूमिनियम का एरिया कॉपर के एरिया से ज्यादा आ गया, एल्यूमिनियम का एरिया कॉपर के एरिया से मेरे भाई ज्यादा आ गया। ये बात क्लियर हुई? अगर मैं सेम रेजिस्टेंस रखूं तो उसके लिए मुझे एल्यूमिनियम का एरिया ज्यादा यूज करना पड़ेगा एज कंपेयर टू कॉपर, अगर मैं सेम रखूं। बट मैं सेम क्यों रखूं? ताकि लॉसेस ज्यादा ना हो जाएं, यानी रेजिस्टिविटी बढ़ने से, रेजिस्टिविटी बढ़ने से लॉसेस ना बढ़े, उसके लिए मैंने क्या मान लिया, सेम रेजिस्टेंस, सेम रेजिस्टेंस मान लिया। सेम रेजिस्टेंस में क्या मालूम चला कि एरिया ज्यादा आएगा, कि एरिया मेरे भाई ज्यादा आएगा। अब चलो इतनी बात समझ आ गई, एरिया ज्यादा आएगा तो आप ये भी तो कह सकते हो रेडियस ज्यादा आएगा, आप ऐसा भी कह सकते हो that radius will be more. ठीक है, एक सेकंड का मुझे टाइम देना।
अब देखो, अब तो कोई दिक्कत नहीं आ रही किसी को, अब तो कोई दिक्कत नहीं आ रही मेरे भाई किसी को, जल्दी से कंफर्म करो, ठीक है। और देखो लाइक बटन दबा देना मेरे भाई, मैं देख रहा हूं लाइक काफी कम है इस सेशन पे, सब लोग अटेंडेंस मार्क कर दिया करो लाइक करके जल्दी से, आप लोगों की अटेंडेंस बहुत जरूरी है। अब देखो रेडियस यहां पे ज्यादा आ गया। अब मैं यहां क्या कहता हूं कि electric field due to, electric field due to line charge कितनी होती है, ये आपको ईएमटी से सबको पता होगा मेरे भाई, rho L by two pi epsilon naught R, ये होती है। रो एल होता है line charge density, line charge density. अब देखो अगर रेडियस एल्यूमिनियम का ज्यादा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड एल्यूमिनियम की कम बनेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड कम बनेगी, और ये हमें फायदा पहुंचाएगा इन टर्म्स ऑफ कोरोना। ये हमें फायदा किसमें पहुंचाएगा? कोरोना में, कि कोरोना कम होगा, कोरोना कम होगा, ठीक है। ये बात क्लियर हुई। अब बात है कोरोना क्या है मेरे भाई, ये तुम्हारा कोविड वायरस नहीं है, ये तुम्हारा कोविड वायरस नहीं है। ये क्या होता है? कोरोना एक ऐसा फिनोमिना होता है जहां अगर कोई वायर, जैसे मान लो ये वायर है, अगर ये करंट लेके जा रही है मेरे भाई, यहां से दिख रहा है ना सबको, हाँ ये दिख रहा होगा, अगर ये करंट लेके जा रही है वायर तो ये अपने चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाती है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड बनाती है। अब इसके चारों तरफ जो एयर है, इसके चारों तरफ जो एयर है मेरे भाई, वो एयर हो जाती है आयनाइज, ठीक है, इसके चारों तरफ की एयर हो जाती है आयनाइज। अब इसके चारों तरफ की जब एयर आयनाइज हो गई तो वो एयर स्टार्ट कर देगी कंडक्शन, क्योंकि कंडक्शन के लिए क्या चाहिए मेरे भाई आपको? कंडक्शन के लिए चाहिए पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज। तो जब ये एयर पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस में टूट गई तो अब ये भी कंडक्ट करेगी। इस इफेक्ट को कहते हैं कोरोना। इस इफेक्ट को क्या कहते हैं? कोरोना। जब किसी कंडक्टर के चारों तरफ का इंसुलेटर कंडक्टिंग बन जाए तो उसे कहते हैं कोरोना। क्या कहते हैं? कोरोना।
अरे मेरे भाई आयनाइजेशन का मतलब नहीं पता क्या? आयनाइजेशन का मतलब है जब इलेक्ट्रॉन एटम से निकाल दिया जाए तो उसी को तो आयनाइजेशन कहते हैं। केमिस्ट्री तो पढ़े होगे, ionization energy, electron affinity, electronegativity, ये चीजें तो पढ़ रखी होंगी। आयनाइजेशन का क्या मतलब है? जब एयर जो कि एक इंसुलेटर है, एयर के अंदर जो एटम है अगर वो अपना इलेक्ट्रॉन छोड़ दे, इलेक्ट्रॉन क्यों छोड़ दे? आपने लगा दी उस पर इलेक्ट्रिक फील्ड, आपने लगा दी इलेक्ट्रिक फील्ड तो आपने इलेक्ट्रॉन खींच के निकाल दिया एटम से। अब ये इलेक्ट्रॉन अगर करंट कैरी करने लग जाए तो इसको कहते हैं कोरोना। यानी करंट सिर्फ कंडक्टर में नहीं, उसके चारों तरफ की एयर में भी फ्लो करेगा, that is corona. Current air के अंदर भी फ्लो करेगा, that is corona. तो कोरोना कम होता है, इसीलिए हाई रेजिस्टिविटी फायदेमंद है, हाई रेजिस्टिविटी फायदेमंद है। कोरोना किस वोल्टेज पे आता है, क्या-क्या फैक्टर्स उसे अफेक्ट करते हैं, ये मैं आपको कोरोना टॉपिक के अंदर पढ़ाऊंगा, अभी नहीं, अभी नहीं, ठीक है, आगे करेंगे। चलो अब बात है लाइन के अंदर डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है। लाइन के अंदर ऐसी क्या क्वालिटी है जो आप चाहते हो? आप ये चाहते हो मेरे भाई उसके अंदर लॉसेस मिनिमम रहे, उसकी एफिशिएंसी मैक्सिमम रहे। आप ये चाहते हो लॉसेस मिनिमम रहे और उसकी एफिशिएंसी मैक्सिमम रहे। क्यों चाहते हो भैया? जनरेटर ने 100 मेगावाट पावर जनरेट कर दी, अगर ये लाइन में खपत हो गई तो लोड को क्या मिलेगा? लोड को कुछ भी नहीं मिलेगा। तो मैं ये चाहता हूं अगर जनरेटर 100 मेगावाट पावर दिया है तो इसका मैक्सिमम पार्ट मेरे लोड तक पहुंचना चाहिए। ऐसे सोचो, जैसे मैं बताऊं, मेरी मदर का अकाउंट एसबीआई बैंक में है, मेरी मदर का अकाउंट एसबीआई बैंक में, मेरा आईसीआईसीआई में है। तो एसबीआई बैंक क्या करता है ना, हर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे 10 रुपए काट लेता है, 10 रुपए। अब कल को एसबीआई वाले बोले 1000 रुपए में से 500 रुपया हम लेंगे, तो क्या हम ट्रांजैक्शन करेंगे? करेंगे ही नहीं मेरे भाई, इतना तो नुकसान हो गया, 1000 में से 500 रुपए चले गए। तो ये जो 10 रुपए का कट एसबीआई ले रहा है, आप ऐसे ही सोचो ये transmission line लॉस ले रहा है, ठीक है। अगर 100 मेगावाट पावर जा रही है और इसमें से 1 मेगावाट लाइन ने रख ली, लाइन के अंदर खपत हो गई, तो वो क्या हो गया? लॉस। 99 पहुंची आगे। मैं चाहता हूं आगे ज्यादा से ज्यादा पहुंचे, लाइन में कम से कम कंजम्पशन हो। तो पहला पॉइंट है low power loss and high efficiency. दूसरा क्या है? लोड की डिमांड क्या थी कल? लोड ने क्या मांगा था? लोड ने बोला था मुझे रेटेड वोल्टेज दो, मुझे रेटेड फ्रीक्वेंसी दो, मैं खुश हूं, मुझे रेटेड वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी चाहिए, मैं संतुष्ट हूं। तो लोड ने मांगी थी रेटेड वोल्टेज, लेकिन ऐसा तो नहीं चलेगा ना मेरे भाई, लाइन भी तो कुछ वोल्टेज लेगी।
लाइन भी तो कुछ वोल्टेज रख लेगी मेरे भाई। अब लाइन जो वोल्टेज ले रही है दैट शुड बी मिनिमम, ताकि लोड तक मैक्सिमम वोल्टेज पहुंचे। यानी जनरेटर से जनरेट की हुई ज्यादातर वोल्टेज कहां तक जानी चाहिए? लोड तक। लाइन के अंदर ड्रॉप कम से कम आना चाहिए। तो दो पैरामीटर हो गए, लाइन के अंदर पावर लॉस कम होना चाहिए और लाइन के अंदर वोल्टेज का ड्रॉप कम होना चाहिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा पोर्शन आपके लोड तक पहुंचे, ताकि ज्यादा से ज्यादा पोर्शन आपके लोड तक पहुंचे। ठीक है। और मेरे भाई देखो, एक चीज जान लो, जो भी टॉपिक कोरोना के बारे में आपका डाउट है, कोरोना का डाउट मैं आपका कोरोना चैप्टर में लूंगा, अभी नहीं लूंगा। कोरोना पूरी तरीके से डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, तब मैं कलर भी बताऊंगा, साउंड भी बताऊंगा, वोल्टेज भी बताऊंगा, रेनफॉल, स्नो, डस्ट, सारी चीजें कवर करूंगा, लेकिन अभी नहीं। सबर करो, सीक्वेंस वाइज चलो, अभी वायर की बात कर रहे हैं। ठीक है, चलो अब बात यह आती है Transmission Line की क्या-क्या रेटिंग होती है। तो देखो बंधु, तीन रेटिंग होती हैं, voltage rating, current rating, MVA rating. ठीक है, हर चीज डिटेल में पढ़ाऊंगा, बस सुनते चलो। अब वोल्टेज रेटिंग क्या होती है? वोल्टेज रेटिंग मेरे भाई ये होती है RMS, RMS line to line voltage, RMS line to line voltage of transmission line, इसको कहते हैं वोल्टेज रेटिंग। और ये बंधु प्रोपोर्शनल होती है किसके? This is proportional to insulation. किसके प्रोपोर्शनल होती है? इंसुलेशन के। क्यों होती है ये अभी समझाऊंगा, क्यों होती है ये अभी समझाऊंगा मेरे भाई। अब इंसुलेशन के प्रोपोर्शनल क्यों होती है, थोड़ा सा बेसिक बताता हूं। वोल्टेज बढ़ने से बढ़ती है इलेक्ट्रिक फील्ड, जिससे आता है डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। अभी समझाऊंगा डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन क्या होता है, थोड़ा सब्र रखना, ठीक है। डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन बढ़िया से समझाऊंगा डिटेल में एकदम। तो मेरे भाई क्या होता है, अगर हाई वोल्टेज लगाओगे तो हाई इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। अब आप कहोगे हाई इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों आएगी? क्योंकि बंधु इलेक्ट्रिक वोल्टेज क्या होती है, ई डॉट डीएल। वोल्टेज क्या होती है, ई डॉट डीएल। तो वोल्टेज हाई है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी हाई होगी, और हाई इलेक्ट्रिक फील्ड पे आता है डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। इसीलिए वोल्टेज रेटिंग को किस पे डिपेंड कराया जाता है? इंसुलेशन पे। इंसुलेशन पे। ये इंसुलेशन कहां होती है, ये इंसुलेशन कहां होती है ये भी समझा देता हूं। देखो ये है इंसुलेशन, ये है आपका मेरे बंधु इंसुलेशन।
ये आपने देखा होगा ना, टायर टायर से लगे रहते हैं टावर और लाइन के बीच, ये है इंसुलेशन। देखो ये हो गया, ये हो गया, ये सब इंसुलेशन है, ये सब का सब क्या है, इंसुलेशन है, ठीक है। तो इंसुलेशन के ऊपर डिपेंड करती है इस लाइन की वोल्टेज, यानी अगर आप लाइन की वोल्टेज बढ़ाते हो तो ये इंसुलेशन भी आपको बढ़ाना पड़ेगा, ये इंसुलेशन भी आपको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो voltage rating is proportional to insulation. अब बात आ गई करंट रेटिंग की। करंट रेटिंग क्या होती है? RMS line current, RMS line current carried by transmission line, carried by transmission line. अब ये किसके प्रोपोर्शनल होती है? ये होती है proportional to cross section area of conductor. अब आप ये भी जानते हो कि देखो आपके घरों में जो एसी की वायर होती है वो मोटी होती है और लो पावर डिवाइसेस की जो वायर होती है वो पतली होती है। कभी देखा होगा कपड़े आयरन करने वाली जो आयरन आती है, प्रेस आती है, उसका वायर काफी मोटा होता है। और वहीं आप अपने मोबाइल का चार्जर देख लो, लैपटॉप का चार्जर देख लो, उसकी वायर पतली होती है। तो जब ज्यादा करंट कोई डिवाइस कंज्यूम करती है तो उसका क्रॉस सेक्शन एरिया भी ज्यादा होता है, और जो डिवाइस कम करंट कंज्यूम करती है तो उसके अंदर वायर भी कम रखी जाती है। अब ये एमवीए रेटिंग क्या होगी? ये एमवीए रेटिंग आएगी simply root three V L I L. यानी एमवीए रेटिंग किस पे डिपेंड करती है? वोल्टेज रेटिंग और करंट रेटिंग। अब आप कहोगे sir current rating cross section area के प्रोपोर्शनल है, ऐसा चलो आपने प्रैक्टिकली तो दिखा दिया, कंसेप्चुअली इसका रीजन क्या होगा? कंसेप्चुअली इसका रीजन क्या होगा? तो मैं आपको बताता हूं, देखो क्या होगा कि एज, एज करंट इंक्रीजेस तो जो लॉस होगा मेरे भाई आई स्क्वायर आर, ये भी बढ़ेगा। लेकिन आप कभी नहीं चाहते लॉस बढ़े, आप ये चाहते हो ज्यादा से ज्यादा पावर लोड तक पहुंचे, आप चाहते हो ज्यादा से ज्यादा पावर लोड तक पहुंचे। तो अगर आपको लॉस को रखना है कांस्टेंट, अगर आपको लॉस को रखना है कांस्टेंट तो आर मस्ट रिड्यूस, तो आर को कम करना पड़ेगा, आर को कम करना पड़ेगा। और आर को कम कैसे करोगे? By increasing, by increasing cross section area, by increasing cross section area.
ठीक है, <clears throat> ये बात क्लियर हो गई। क्रॉस सेक्शन एरिया देख करके आपको इसका क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ाना पड़ेगा, तभी आपका लॉस कांस्टेंट रह पाएगा। अब देखो कुछ बच्चों के इतने फर्जी डाउट होते हैं, कभी जैसे अभी एक लड़का पूछ रहा है कि सर लाइन को देख के कैसे बताएँ कितनी वोल्टेज की है। मेरे भाई मेरे ये माइक को देख के बताओ, इसमें करंट, ये मेरे रिमोट में करंट नीचे से ऊपर जा रहा है, ऊपर से नीचे जा रहा है, दाएँ या बाएँ, जरा बताना देख के, जल्दी से बता दो देख के कहां जा रहा है, कहां जा रहा है current, left right up down किधर। एक लड़का मेरे से पूछता सर Transmission Line देख के ये कैसे पता लगेगा करंट किधर जा रहा है, सिर्फ देखने से मुझे बताना है करंट किधर जा रहा है। तो मेरे भाई उसके अंदर इलेक्ट्रॉन बन के घुस जाओ, जिधर तुम गए उधर से उल्टा करंट जाएगा। ठीक है, तो ये फालतू सवाल मत पूछा करो। वायर देख के वायर की रेटिंग अगर बता दी तो मेरे भाई तुम इंसान नहीं, तुम भगवान हो। ठीक है, चलो अब आते हैं डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन पे। जो आप लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आया होगा सर डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन क्या होता है। देखो जब हाई इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं और कोई भी इंसुलेटर एक कंडक्टर बन जाए, कोई भी इंसुलेटर अगर एक कंडक्टर बन जाए तो इसे हम कहते हैं डाई इलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। इसे हम कहते हैं मेरे भाई डाई इलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। ठीक है, तो क्या होता है इसके अंदर, जो भी इंसुलेटर है, इंसुलेटर को डाइलेक्ट्रिक भी कहते हैं, इंसुलेटर को डाइलेक्ट्रिक भी कहते हैं, और डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन इंसुलेटर के अंदर आता है at high electric field, at high electric field. अब देखो मैंने यहां पे दिखाया भी है डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन क्या है। ये देखो यहां पे जब हाई वोल्टेज बनेगा, जब यहां पे देखो हाई वोल्टेज बनेगा तो ये बीच का जो मीडियम है ना, ये हो चुका है आयनाइज, बीच का मीडियम हो चुका है आयनाइज, और बीच में अगर इसको फ्री चार्ज कैरियर मिल गए, फ्री चार्ज कैरियर माने जो एटम से आजाद है, जो एटम से रिहा है, जो एटम के अंदर बंधा हुआ नहीं है, ऐसा चार्ज, ऐसा चार्ज अगर मिल गया तो वो फ्लो करने लगेगा दोनों के बीच में, और क्या फ्लो करा देगा, करंट, और क्या फ्लो करा देगा मेरे भाई, करंट। इसे कहते हैं डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। अब बात यह आती है डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन आएगा क्यों, डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन आएगा क्यों। देखो एक हाइड्रोजन एटम का एग्जांपल लेता हूं। ये एक हाइड्रोजन एटम है, आराम से बैठा है, न्यूक्लियस बीच में है, इलेक्ट्रॉन चारों तरफ घूम रहा है। अब क्या होगा, आपने कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लगा रखा, लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हो तो पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड की ओर और नेगेटिव चार्ज पे लगेगा लेफ्ट। तो देखो अगर मैं ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दूं तो देखो नेगेटिव चार्ज आ गया लेफ्ट में, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओगे राइट में तो F equal to Q E के हिसाब से नेगेटिव चार्ज पे फोर्स लगेगा लेफ्ट, नेगेटिव चार्ज पे फोर्स लगेगा लेफ्ट, तो नेगेटिव चार्ज आ गया लेफ्ट में, पॉजिटिव चार्ज चला गया राइट में। यानी ये इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों चार्जेस को दूर ले जा रही है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों चार्जेस को दूर लेके जा रही है। अब लेकिन, लेकिन मेरे भाई ये पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में भी तो एक फोर्स है, ये भी तो एक फोर्स है ना, force of attraction, force of attraction भी है। अगर आपने इस फोर्स को ओवरकम कर दिया, अगर आपने इस इस फोर्स को ओवरकम कर दिया तो ये इलेक्ट्रॉन हो जाएगा आजाद, ये इलेक्ट्रॉन हो जाएगा आजाद, और तब आएगा डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। ठीक है, ऐसा सोचो ये एक डाइपोल है, ये क्या बन गया, एक डाइपोल। अगर आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड इनके अट्रैक्टिव फोर्स से ज्यादा फोर्स लगा दे तो ये दोनों चार्ज सेपरेट हो जाते हैं और ये करंट कंडक्ट करवाने लगते हैं, ये करंट कंडक्ट करवाने लगते हैं, और इस फिनोमिना को कहते हैं डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन, इस फिनोमिना को कहते हैं डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। अब कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड पे ये डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन आएगा, कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड पे डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन आएगा, उसे कहते हैं डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। तो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ क्या है? एक डाइलेक्ट्रिक की ताकत है कि वो कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड झेल सकता है, इससे ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड आने पे वो ब्रेकडाउन हो जाएगा, that is called as the dielectric breakdown and dielectric strength. तो ये ध्यान रखना, डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कभी भी, डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कभी भी वोल्टेज नहीं होती है, वो क्या होती है, वो हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड होती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसके अंदर गलती करते हैं, वो समझ बैठते हैं कि dielectric strength is the voltage rating. नहीं मेरे भाई, dielectric strength is the maximum, is the maximum electric field that can be tolerated, that can be tolerated by a material. ठीक है, बाय अ मटेरियल। तो मैंने यही लिखा था, maximum electric field that a material can tolerate is called at its dielectric strength. इसको डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ के नाम से जाना गया है। इतनी बात क्लियर हुई? ठीक है, और नहीं क्लियर हुई तो लेक्चर पीछे करके दोबारा सुन लो। डाइलेक्ट्रिक मटेरियल के एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भैया एयर, एयर की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है 21.2 kilo volt RMS per centimetre.
ठीक है, और ले लो mica, mica is an insulator. और भी बहुत सारे मशीन में भी बताया था, Japan varnish, China clay, impregnated paper, बहुत सारे इंसुलेटर हैं, ठीक है, बहुत सारे इंसुलेटर हैं। रबर, अभी जो मैं चप्पल पहना हूं वो रबर की चप्पल है, तो वो भी एक इंसुलेटर है। इसलिए कहते हैं ना, जब भी कभी किसी कंडक्टिंग पार्ट को टच करें तो हमेशा हमेशा पैरों में एक इंसुलेटर रखें, that is our dielectric material. Insulator को ही डाइइलेक्ट्रिक कहते हैं, बट डाइइलेक्ट्रिक क्यों कहते हैं? Because of dipole. Insulator dielectric कब कहलाता है? जब उसके अंदर होता है मेरे भाई डाइपोल, यानी एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव चार्ज जो कि कुछ दूरी पे रखे हैं और वो एक ही एटम का हिस्सा है, ठीक है। अगर एक पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कुछ डिस्टेंस पे रखे हों और एक साथ जुड़े हों तो that is called as a dipole. तो अगर इंसुलेटर के अंदर डाइपोल बनता है तो it is called as a dielectric. तो इतना सा फर्क है, इतना सा फर्क है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई, ये बात क्लियर हो गई। डाइपोल वाला इंसुलेटर क्या कहलाएगा? डाईइलेक्ट्रिक। डाईइलेक्ट्रिक माने दो तरह के इलेक्ट्रिक चार्ज उसके अंदर है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। अब बात है डाईइलेक्ट्रिक। डाईइलेक्ट्रिक क्या हुआ? दो चार्जेस पॉजिटिव और नेगेटिव, और इसको डाइपोल कब बोलेंगे? देखो डाइपोल आप बस इतना याद करते हो, आप इतना रटते हो कि positive and negative charge separated by a distance is called as a dipole. नहीं मेरे भाई, positive and negative charge separated by a distance but still bound together, but still bound together is called as a dipole, is called as a dipole. Bound together यानी ये एक ही एटम का हिस्सा हो, ऐसा नहीं एक खुला पॉजिटिव चार्ज और एक खुला नेगेटिव चार्ज रख दो तो ये डाइपोल है। ना मेरे भाई ना, ऐसा क्यों नहीं? क्योंकि ये अलग-अलग दिशा में चले जाएँगे, ये खुले घूमेंगे नहीं, ये दोनों एक साथ बंधे हैं, ये दोनों एक साथ बंधे हैं तो जाएँगे तो एक साथ जाएँगे, इधर जाएँगे तो भी एक साथ जाएँगे, तब ये एक डाइपोल है, तब ये एक डाइपोल है। अगर ये अलग-अलग दिशा में भाग गए तो ये डाइपोल नहीं है, ये साथ में बंधे होने चाहिए, साथ में बंधे हों। जैसे देखो मैग्नेट होता है, मैग्नेट में नॉर्थ पोल भी होता है, साउथ पोल भी होता है, बट वो एक ही मैग्नेट के अंदर है, जाएगा तो पूरा मैग्नेट जाएगा या तो कोई भी नहीं जाएगा। अगर ये नॉर्थ अलग चला गया, ये साउथ अलग चला गया, तो मेरे भाई फिर ये डाइपोल नहीं बना, ये डाइपोल नहीं बना। तो बाउंड टुगेदर ये वर्ड हमेशा याद रखना। अगर अनपढ़ गवार वाली डेफिनेशन नहीं देनी है कभी भी लाइफ के अंदर, तो एक किताबी डेफिनेशन से आगे निकलो और ये भी बोलो they are separated by distance but bound together, bound together. जल्दी से सभी लोग एक बार लिख दो कमेंट्स के अंदर, चैट के अंदर, डाइपोल की डेफिनेशन क्या है, कितना समझ आया, जल्दी से लिख दो।
अब क्वेश्चन ये है, क्या ये डाइपोल है? No, this is not a dipole. क्यों नहीं है? क्यों नहीं है मेरे भाई? क्योंकि पॉजिटिव चार्ज भी सेंटर पे है, नेगेटिव का सेंटर भी सेंटर पे है, यहां कोई डिस्टेंस ही नहीं है, यहां कोई डिस्टेंस ही नहीं है। डाइपोल के लिए कुछ ना कुछ डिस्टेंस होना अनिवार्य है, क्योंकि डाइपोल मोमेंट होती है Q into D. अगर डिस्टेंस नहीं होगा, यानी दोनों एक ही पॉइंट पे सेंटर्ड हैं, तो ये डाइपोल नहीं बनेगा। डाइपोल के लिए नेगेटिव चार्ज या इलेक्ट्रॉन का सेंटर और होल, सॉरी होल कह रहा हूं, न्यूक्लियस अलग-अलग पोजीशन पे हो। अगर न्यूक्लियस यहां है, इलेक्ट्रॉन का सेंटर यहां है, तो ये डाइपोल है। अगर दोनों सेंटर पे आ गए तो it is not a dipole, it is not a dipole. ठीक है, तो ये डाइपोल नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड लगा के हमने डाइपोल बनाया है। और कोरोना के पीछे का ये पूरा फिनोमिना यही है। Corona is nothing but a phenomena due to dielectric breakdown. ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, सबको डेफिनेशन समझ आ गई है, डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन समझ आ गया है। अब आते हैं देखो लीकेज करंट पे। क्या होता है, ये जो आपने बताया मैंने डिस्क लगी होती है, टायर लगे होते हैं, ये सब इंसुलेटर हैं। लेकिन मेरे भाई कोई भी इंसुलेटर कभी परफेक्ट नहीं होता। No insulator is ever perfect. जब कोई भी इंसुलेटर परफेक्ट नहीं होता तो कुछ ना कुछ करंट लाइन से जाता है टावर में। आप कहोगे सर दिक्कत क्या है? दिक्कत मेरे बंधु ये है, ये लाइन जब मैंने बनाई थी तो ये लाइन मैंने ऐसे करंट ले जाने के लिए बनाई थी, ना कि टावर में, क्योंकि जो भी करंट टावर में गया वो वापस कहां चला जाएगा? ग्राउंड में चला जाएगा। कहां निकल जाएगा ये? ग्राउंड में। भाई ऐसा सोचो ना, Transmission Line इसलिए लगी थी कि जनरेटर से आपके घर तक करंट लाए, और बीच में वो करंट अगर ग्राउंड में चला गया तो वो करंट आप तक तो आया नहीं, आपका तो हो गया घाटा, आपका तो हो गया घाटा। इसीलिए, इसीलिए हम लोग बात करते हैं लीकेज करंट की। लीकेज करंट अनडिजायरेबल है, लीकेज करंट अनडिजायरेबल है, ये लीकेज कम से कम रहना चाहिए। लेकिन मेरे भाई मेरी भी मजबूरी है कि इंसुलेटर कभी परफेक्ट नहीं हो सकता, इंसुलेटर कभी परफेक्ट हो ही नहीं सकता, यानी इसका रेजिस्टेंस इनफाइनाइट नहीं हो सकता, इसका रेजिस्टेंस फाइनाइट ही होगा, तो कुछ ना कुछ करंट तो ये भेज के रहेगा। आप कितना भी रोक लो, कुछ ना कुछ करंट ये भेजेगा, और that current is called as leakage current. अच्छा अब देखो एक पॉइंट समझना सबसे पहले कि भाई transmission line, transmission line is always treated as, is always treated as star connection, as star connection.
अच्छा मुझे ये बताओ, विजुअलाइजेशन में मजा आ रहा है ना मेरे भाई, कि plain white board teaching better है? अब बताना, आज के लेक्चर में बताओ, मैं आपको लिख करके भी समझा रहा हूं और कुछ चीजें मैं आपको विजुअलाइज भी करा रहा हूं। ये मेथड बेटर है या व्हाइट बोर्ड पे हर डायग्राम ड्रॉ कर करके हौले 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 पढ़ते रहो, एक छोटे से टॉपिक में आठ आठ दस दस घंटा लगा दो। तो इसको हमेशा स्टार कनेक्शन की तरह ट्रीट किया जाता है। ऐसा इसलिए, ऐसा मत सोचना लाइन स्टार में होती है, ऐसा इसलिए, मान लो लोड जैसे मान लो स्टार है। अब ये मत कहना सर प्योरली रेजिस्टिव लोड क्यों ले लिया, एग्जाम्पल है। अब देखो ये दिख रहा है ना, ये सीरीज आ गया, Transmission Line और लोड सीरीज आ गया। तो अगर लोड स्टार होता है तो Transmission Line उसके सीरीज में आ जाती है, इसीलिए Transmission Line को भी किस तरह से ट्रीट किया जाता है, as, as star connection, as star connection. तो मैं क्या बोल रहा हूं, if load is star, if load is star, transmission line is in series with load, transmission line is in series with load, तो इसीलिए therefore transmission line is considered as star. ये रीजन आपको कहीं नहीं मिलेगा, Transmission Line को डायरेक्टली स्टार की तरह यूज कर देंगे। ठीक है, ये बात क्लियर है। लोड अगर डेल्टा में होगा गधो तो इसके सीरीज में चली जाएगी क्या लाइन? दिमाग लगाओ, लोड अगर डेल्टा में होगा तो क्या लाइन लोड के सीरीज में कहलाएगी? हो ही नहीं सकता। करके देख लो बंधु, थोड़ा सा दिमाग लगाया करो। अब बताना कौन सी लाइन किसके सीरीज में है, किसी के भी सीरीज में नहीं आया कुछ भी, तो इसीलिए इसको आप नहीं कह सकते लाइन इज इन डेल्टा। मैंने कहा इफ, इस पे ध्यान देना, इफ, इफ अगर लोड डेल्टा स्टार में हुआ तभी लाइन उसके सीरीज में आएगी, अगर लोड स्टार में हुआ तभी लाइन उसके सीरीज में आएगी, इसीलिए लाइन को भी क्या मान के चलते हैं, स्टार। तो मैंने आपको रीजन बताया लाइन को स्टार क्यों माना जाता है, यानी लाइन के अंदर ऐसा रिलेशन हमेशा चलेगा कि VPH equal to VL by root three and IPH equal to IL। ये रिलेशन हमेशा चलाना है, इतना दिमाग के अंदर बिठा लो। न्यूमेरिकल में, न्यूमेरिकल में ये आपको हर जगह लगा मिलेगा। मैं बस आपको इसका रीजन समझा रहा हूं, मैं सिर्फ आपको इसका रीजन समझा रहा हूं कि लाइन को स्टार क्यों मानते हैं। इसका लोड से कोई वास्ता नहीं है। मैंने बताया अगर लोड स्टार में होता तो लाइन भी इसके सीरीज में आ जाती, तो लाइन को कैसे ट्रीट किया गया, just as a star connection, just as a star connection.
अरे मेरे भाई, तुम लोगों को कैसे समझाया जाए, तुम एकदम ही गधे हो। मैंने ये नहीं बोला स्टार का फायदा है, सीरीज का फायदा है, पैरेलल का फायदा है, डेल्टा का फायदा है, फायदे नुकसान की बात नहीं कर रहा हूं। एक छोटा सा फैक्ट समझा रहा हूं कि अगर लोड स्टार में होता है, अगर लोड स्टार में होता है तो लाइन उसके सीरीज में होती है, इसीलिए लाइन को भी स्टार की तरह ही हमेशा ट्रीट किया जाता है, इसीलिए लाइन को भी हमेशा स्टार की तरह ट्रीट किया जाता है। मैं फायदे नुकसान की बात नहीं कर रहा हूं मेरे भाई, समझ रहे हो, फायदे नुकसान की बात नहीं कर रहा हूं। अब देखो, voltage, voltage between line and ground, ground और लाइन के बीच का वोल्टेज कितना होता है, ये होता है वीपीएच। लाइन और लाइन के बीच का तो वीएल है, लाइन के लाइन का बीच तो वीएल है, और लाइन और ग्राउंड के बीच में होगा वीपीएच। तो ये लीकेज करंट कितना होगा? लीकेज करंट देखो इंसुलेटर और टावर से होके जा रहा है, तो मैं कहता हूं VPH by R insulator plus R tower. लेकिन भैया टावर तो मेटल का बनता है, इंसुलेटर का रेजिस्टेंस इसीलिए ज्यादा होगा, तो VPH by R insulator. Always insulator का रेजिस्टेंस टावर से ज्यादा होगा, टावर से ज्यादा होगा, तो VPH by R insulator. तो इसीलिए क्या होता है, इसीलिए क्या होता है, मैं यहां लिख देता हूं आपके लिए कि भाई to keep, to keep I leakage constant, अगर आप चाहते हो लीकेज करंट ना बढ़े तो जैसे जैसे वोल्टेज बढ़े आर इंसुलेटर भी बढ़े। बात समझे? मैंने आपको पहले भी बताया voltage is proportional to insulation, उसके दो प्रूफ दिए, एक डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन के अंदर और दूसरा प्रूफ दिया लीकेज करंट के हिसाब से। आप नहीं चाहते लीकेज करंट कभी भी बढ़े, आप नहीं चाहते लीकेज करंट कभी भी बढ़े, इसीलिए जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगी लाइन की आपको इंसुलेशन बढ़ाना पड़ेगा, इसके बिना काम नहीं चलेगा। You always have to increase the insulation, increase the insulation. बात क्लियर हो गई? अब बात आती है मशीन्स और Transmission Line. मशीन की वायर और Transmission Line के बीच में क्या फर्क है। अब मेरे भाई, अब मेरे भाई Transmission Line हमेशा एटमॉस्फेयर में एक्सपोज्ड है, Transmission Line हमेशा एटमॉस्फेयर के अंदर एक्सपोज्ड है, तो ये तो खुले में है, लेकिन मशीन की वाइंडिंग बाहर योक से प्रोटेक्टेड है, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं, machine winding is protected by yoke is protected by yoke, लेकिन transmission line is exposed to atmosphere. इसीलिए सबसे ज्यादा ना फॉल्ट भी Transmission Line के अंदर ही आते हैं, क्योंकि ये एक्सपोज्ड होती है, क्योंकि ये एक्सपोज्ड होती है तो it is exposed to atmosphere. अब ये एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में अगर एक्सपोज्ड है तो इसके अंदर फॉल्ट आएंगे, तो इसमें क्या होता है, इसी वजह से transmission line has over voltages. Over voltage माने कभी-कभी इसके अंदर इसकी रेटिंग से ज्यादा वोल्टेज आ जाती है, इसकी रेटिंग से ज्यादा वोल्टेज आ जाती है। अब रेटिंग से ज्यादा वोल्टेज आ गई तो खतरा हो गया इंसुलेशन को, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया, जैसा मैंने आपको बताया कि इंसुलेशन, इंसुलेशन पे अगर हाई वोल्टेज लगाओगे हाई इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा, जिससे आ सकता है डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। तो इसीलिए जब इंसुलेटर बनाएंगे Transmission Line के अंदर कभी भी वोल्टेज रेटिंग देख के नहीं बनाएंगे, क्या देख के बनाएंगे, ओवर वोल्टेज। दोबारा समझो, Transmission Line के अंदर अगर 11 केवी की रेटिंग है लेकिन किसी कारण से इसमें 12 या 13 केवी पैदा होता है तो इंसुलेटर ये 12 या 13 केवी के हिसाब से बने, ना कि 11 केवी के हिसाब से। क्योंकि 11 केवी पे बना तो दिया, जब कभी 12 या 13 केवी पैदा होगा तब मेरे भाई इतना हाई वोल्टेज हो जाएगा लाइन के अंदर कि इंसुलेटर डैमेज हो जाएगा। इंसुलेटर अगर डैमेज हो गया तो सारा करंट टावर में जाने लगेगा। खुद सोचो ना, ये इंसुलेटर अगर, ये इंसुलेटर अगर डैमेज हो गया सारा करंट टावर में निकल जाएगा, आपके घर तक कुछ भी नहीं आएगा। इसीलिए इंसुलेटर डैमेज नहीं होना चाहिए और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Transmission Line का इंसुलेशन किसके हिसाब से बनाओगे, ओवर वोल्टेज के हिसाब से। ये ध्यान में रखते हुए कि कभी ना कभी, कभी ना कभी वोल्टेज ज्यादा भी आ सकता है, कभी ना कभी वोल्टेज ज्यादा भी आ सकता है। तो यहां पे क्या होता है, Transmission Line के अंदर insulation is proportional to over voltage, और यहां पे क्या होता है, insulation is proportional to voltage rating. ये दोनों में बहुत बड़ा फर्क है जब इंसुलेशन की बात करते हैं कि मशीन के अंदर ओवर वोल्टेज तो आएगा नहीं, वो एटमॉस्फेयर में एक्सपोज्ड है नहीं, वो एटमॉस्फेयर में एक्सपोज्ड है नहीं। अब बात यह आती है ओवर वोल्टेज क्यों आएगा, बात यह आती है ओवर वोल्टेज क्यों आएगा, क्या कारण बनेंगे। तो पहला ओवर वोल्टेज होता है lightning over voltage, lightning over voltage. अब लाइटनिंग ओवर वोल्टेज क्या होता है, जब कभी देखो ये लाइटनिंग Transmission Line पे टकराती है, लाइटनिंग कुछ भी नहीं होता, ये चार्ज ट्रेवल करता है बादलों से लाइन तक, ये चार्ज ट्रेवल करता है बादलों से लाइन तक, तो इसको कहते हैं लाइटनिंग, इसको कहते हैं लाइटनिंग। तो ये जो चार्ज लाइन के ऊपर डिपॉजिट हो जाएगा, मान लो ये लाइन के ऊपर ऐसा करके आपका नेगेटिव चार्ज आ गया, खूब सारा खूब सारा नेगेटिव चार्ज आ गया, तो मेरे भाई लाइन के अंदर एक हाई वोल्टेज बन जाएगी। कैसे? V equal to Q by C। तो लाइटनिंग क्या करती है, लाइन के ऊपर चार्ज डिपॉजिट कर देती है और उस चार्ज के कारण जो वोल्टेज बनती है that is called as the lightning over voltage. ठीक है, तो ये बात क्लियर हुई। मैंने बोला lightning causes charge to be induced on the line which causes, which causes high voltage on the line, high voltage on the line. अब दिमाग में ये भी क्वेश्चन आना चाहिए मेरे भाई, लाइटनिंग बनती क्यों है? कोई मुझे बताएगा लाइटनिंग बनती क्यों है? चैट के अंदर मुझे एक बार बताओ आपको क्या लगता है लाइटनिंग बनती क्यों है? और जो बच्चे इस वीडियो को रिकॉर्डेड देखें वो कमेंट में जरूर लिख के जाएं आपको क्या लगता है लाइटनिंग क्यों बनती है, व्हाई डज लाइटनिंग ऑकर, ये बिजली क्यों कड़कती है। तो देखो मैं आपको इसमें बताता हूं क्या होता है, ध्यान से सुनना, एक ही बार बताऊंगा। जो बारिश की बूंदें होती हैं, जो बादल के अंदर मॉइस्चर होता है, वो छोटी छोटी आइस के पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाता है, वो छोटे छोटे आइस पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है। अब जब ये आइस पार्टिकल आपस में रब होते हैं ऐसे, तो इन पे क्या आ जाता है? चार्ज। इस पे क्या आ जाता है? चार्ज। तो क्लाउड जो होता है वो चार्ज होता है due to this ice droplet, छोटे छोटे आइस की वजह से ये चार्ज आपका क्या होता है, ये क्लाउड चार्ज होता है। अब ऐसा होता है कि क्लाउड का जो निचला हिस्सा है वो नेगेटिव चार्ज होता है और क्लाउड का ऊपर वाला हिस्सा होता है पॉजिटिव चार्ज। देखो क्लाउड का ऊपर वाला हिस्सा होता है पॉजिटिव चार्ज और नीचे वाला हिस्सा होता है नेगेटिव चार्ज। अब जब ये दो क्लाउड मेरे भाई आपस में टकराएंगे, जब ये दो क्लाउड आपस में टकराएंगे तो इनके बीच में चार्ज ट्रांसफर होगा। अगर इनके बीच में चार्ज फ्लो करेगा, that charge flow is called as lightning. उस चार्ज फ्लो को क्या कहते हैं? लाइटनिंग। अगर ये चार्ज लेकिन बादल से ग्राउंड तक आया तो एक लाइटनिंग ग्राउंड तक आ गई, वरना ज्यादातर आप देखो जो बिजली कड़कती है, जो लाइटनिंग होती है, वो बादलों में ही होती है, वो नीचे नहीं आती। नीचे वाला जो फिनोमिना है वो बहुत रेयर है, नीचे आने वाला फिनोमिना बहुत रेयर है। ज्यादातर ये बादलों के बीच में ही चार्ज एक्सचेंज होता है, लेकिन अगर ग्राउंड और क्लाउड के बीच में होने लग गया तो ये लाइटनिंग नीचे भी आ सकती है, जैसा मैंने इस फिगर के अंदर दिखाया है। इस फिगर में हमें दिख रहा है कि लाइटनिंग नीचे आ रही है, लेकिन ज्यादातर ये क्लाउड्स के बीच में रहती है।
अब देखो बादल में जब लाइटनिंग होती है तो आवाज क्यों आती है? आपने ये देखा है कभी भी कि पहले बिजली चमकती है उसके बाद आवाज होती है? ये तो सबने देखा होगा। ऐसा इसलिए होता है जब ये चार्ज ट्रांसफर होता है ना, जब ये चार्ज ट्रांसफर होता है तो ये एयर के अंदर एक होल कर देता है, ये हवा के अंदर एक पॉकेट क्रिएट कर देता है। अब जब ये चार्ज ट्रांसफर हो गया तो हवा वापस से उस पॉकेट को भरती है, जिससे पैदा होती है साउंड, जिससे पैदा होती है साउंड। और साउंड की स्पीड लाइट से कम होती है, इसीलिए पहले चमक दिखती है और बाद में आवाज आती है। पहले चमक दिखती है और इस बाद में आवाज आती है। ये बात क्लियर हुई? तो मेरे भाई दोबारा से समझो लाइटनिंग क्यों होती है? Due to charge transfer between the cloud और between cloud and ground. It is nothing but the flow of charge. When the charge flows, when the charge flows through the air, it creates a pocket, it creates a pocket, and when air fills that pocket, that produces a sound in the lightning. उससे क्या होती है? उससे आवाज आती है, उससे आवाज आती है। अब बात यह है लाइटनिंग ओवर वोल्टेज का इस्तेमाल कब करेंगे? जब आपकी Transmission Line की वोल्टेज होगी लेस देन 345 केवी। जब लाइन की वोल्टेज 345 केवी से कम होगी तब इंसुलेशन डिसाइड होगा लाइटनिंग ओवर वोल्टेज से, ठीक है। बिलो 345 केवी, यानी अगर Transmission Line 11 केवी, 33 केवी, 66 केवी की है तो insulation is proportional to lightning over voltage. अब ये मत बोलना ओवी क्या है, ओवी है ओवर वोल्टेज, ठीक है। अब इससे बचने के लिए क्या करते हैं, देखो इससे बचने के लिए क्या करते हैं, ये टावर के ऊपर ना, ये टावर के ऊपर टॉप पे ये ग्राउंड वायर्स जारी होती हैं, ये ग्राउंड वायर। और खासियत ये होती है यहां पे कोई इंसुलेशन नहीं होता, यहां पे कोई इंसुलेशन नहीं होता। अब आप देखो ये तो जानते हो ना, लाइटनिंग हमेशा हाईएस्ट कंडक्टर पे टकराती है, लाइटनिंग हमेशा हाईएस्ट कंडक्टर पे टकराती है। हम ये जानते हैं lightning, lightning always strikes, strikes highest conductor, ठीक है, हाईएस्ट कंडक्टर पे टकराएगी। अब मैं आपको बताता हूं आगे होगा क्या। अब पहले तो ये बात कर लेते हैं हाईएस्ट कंडक्टर पे क्यों टकराएगी, हाईएस्ट कंडक्टर पे क्यों टकराएगी, क्योंकि मेरे भाई देखो कंडक्टर देता है लो रेजिस्टेंस पाथ। अब लाइटनिंग आसमान से चली, अब जहां उसे लो रेजिस्टेंस पाथ पता चला, जहां उसे लो रेजिस्टेंस पाथ मिल गया, वो ज्यादातर उस रास्ते से डेविएट हो जाएगी। जैसे ही उसे लो रेजिस्टेंस पाथ मिल गया, यानी सबसे ऊंचे वाले पॉइंट पे अगर कंडक्टर मिल गया तो वहीं कंडक्टर के अंदर बन जाएगी। अब देखो जैसे बिजली आई, ऐसे आई। अब इसने करंट प्रोड्यूस किया ऐसे, अब ये करंट गया टावर में और टावर से चला गया अर्थ में। तो मेरी जो थ्री फेज कंडक्टर थे, मेरे जो थ्री फेज कंडक्टर थे वो बच गए, ठीक है, मेरे जो थ्री फेज कंडक्टर थे वो बच गए, और इसीलिए हमने ऊपर क्या लगाया है, ओवरहेड ग्राउंड वायर, जिसको कहते हैं शील्ड वायर, ठीक है। तो overhead ground wire, overhead ground wire और शील्ड वायर, और shield wire is highest conductor, is highest conductor that provides, that provides low resistance path, low resistance path to ground. समझ गए? इसको शील्ड वायर के नाम से भी जाना जाता है या फिर इसको ओवरहेड ग्राउंड वायर भी आप कह सकते हो। तो अब आपको ये समझ आया यहाँ इंसुलेटर क्यों नहीं दिया, क्योंकि यहाँ मैं स्पेशली चाहता हूँ कि लाइटनिंग वाला जो करंट है वो टावर में जाए और टावर से कहाँ निकल जाए, वो टावर से निकल जाए ग्राउंड में। लेकिन मैं कभी मेन वायर के करंट को ग्राउंड में नहीं जाने देना चाहता। <coughs> तो मेन वायर और टावर के बीच लगते हैं इंसुलेटर, यहाँ कोई इंसुलेटर नहीं लगता, ठीक है। अब दूसरी ओवर वोल्टेज होती है स्विचिंग ओवर वोल्टेज, ये दूसरी ओवर वोल्टेज होती है स्विचिंग ओवर वोल्टेज। अब क्या होता है, जब सर्किट ब्रेकर कभी ओपन होता है तो उसकी दोनों प्लेट अलग हो जाती हैं। सर्किट ब्रेकर की जब दो प्लेट सेपरेट हो जाती हैं मेरे भाई, ठीक है, जब सर्किट ब्रेकर की दोनों प्लेट सेपरेट हो जाती हैं तो it behaves like a capacitor. तो मैंने यही लिखा है, when circuit breaker open it behaves like a capacitor. अब मान लो ये वोल्टेज है वीएस, ये बन गया ना एलसी ऑसिलेटर, ये क्या बन गया एलसी ऑसिलेटर। अब ये जो एलसी ऑसिलेटर है बंधु, इसकी इक्वेशन लिखना मैंने यूट्यूब पे सिखाया है, दो तीन वीडियो बना रखे हैं एलसी ऑसिलेटर के लिए, दो या तीन बार वीडियो बनाया गया है। एक बार एलसी आप सर्च कर लेना, Kreatryx space LC, Kreatryx space LC search कर लेना, एलसी ऑसिलेटर मिल जाएगा। तो वोल्टेज की इक्वेशन ऐसे होती है, ठीक है, एक एलसी ऑसिलेटर में ओमेगा नॉट है वन बाय रूट एलसी। तो मेरे भाई ये जो वी मैक्सिमम आएगा यहाँ पे, ये आएगा टू वी एस, और ये कितने पे आएगा, at omega naught T equal to pi, pi पे आएगा टू वी एस, पाई पे कितना आएगा टू वी एस। तो ये जो वोल्टेज हो गई ये आ गई स्विचिंग ओवर वोल्टेज, ये क्या आ गई <laughs> Switching over voltage. तो मेरे भाई क्या होता है जब लाइन का वोल्टेज 345 से ज्यादा होता है, अगर voltage rating greater than 345 KV होगा तो insulation is proportional to switching over voltage is proportional to switching over voltage. ठीक है, तो ये स्विचिंग ओवर वोल्टेज के प्रोपोर्शनल आता है। बिल्कुल रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज होता है, बट वो सर्किट ब्रेकर में पढ़ाऊंगा कि रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज क्या होता है, रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज क्या होता है। मयंक पूछ रहे हैं भाई अगर वायर, शील्ड वायर पतली होती है तो रेजिस्टेंस हाई हो गया, हाई रेजिस्टेंस से क्यों पास होगा? क्या मेरे भाई हवा से भी ज्यादा रेजिस्टेंस हो गया? क्या एक वायर का रेजिस्टेंस हवा से भी ज्यादा हो गया? अगर तुम्हारा आंसर हाँ है तो मेरे भाई तुम लेजेंड हो और इस बारे में मैं आगे कुछ भी नहीं कह सकता। ठीक है, 345 केवी एक एक्सपेरिमेंटल डेटा, एक लिमिट है जो आपको बस याद रखनी है कि बिलो 345 केवी कौन सी वोल्टेज का यूज होगा, लाइटनिंग का, और अबव 345 केवी किसका यूज होगा, स्विचिंग ओवर वोल्टेज का। इस पे काफी बार ईएस के अंदर सवाल पूछ लिया जाता है कि insulation in a transmission line is decided on the basis of, तो ज्यादातर आंसर होता है स्विचिंग ओवर वोल्टेज किन लाइंस के लिए, जहां 345 केवी से ज्यादा की रेटिंग आ जाए। ठीक है, तो देखो ये तो बात हो गई Transmission Line के बेसिक्स की जो मुझे आज आपको समझाना था। अब इसके आगे का डिस्कशन हम लोग मंडे कंटिन्यू करेंगे सेम टाइम स्लॉट में, लेकिन कल और परसों सैटरडे संडे साढ़े चार से साढ़े छह मशीन के क्रैश कोर्स कराने वाला हूं, और मशीन के क्रैश कोर्स में कल कराऊंगा इलेक्ट्रिकल मशीन के बेसिक के सवाल, ईएमटी से रिलेटेड, डॉट कन्वेंशन से रिलेटेड, मैग्नेटिक सर्किट से रिलेटेड, ये चीजें कराऊंगा, बेसिक से कराऊंगा, विद क्वेश्चंस कराऊंगा। ठीक है, इसके अलावा अभी साढ़े आठ बजे, ठीक है, इस बार अभी साढ़े आठ बजे बीजेटी एम्पलीफायर, ठीक है, बीजेटी एम्पलीफायर मैं कराने वाला हूं साढ़े आठ बजे, उसके क्वेश्चन अगर लगाना चाहते हो तो आ जाना, ठीक है, साढ़े आठ बजे। और देखो ये जो लिंक है tinyurl.com/ankitesc, इस पे आपको मेरी सारी स्पेशल क्लास के लिंक मिल जाएंगे। मैं डेली साढ़े बारह बजे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन करा रहा हूं और डेली साढ़े आठ बजे बीजेटी एम्पलीफायर करा रहा हूं। ठीक है, तो बीजेटी एम्पलीफायर का लिंक कहां मिलेगा, वो यहां मिलेगा।
ठीक है, इस यूआरएल पे जाके अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में, अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में तो Unacademy लर्निंग ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना। ठीक है, अब अगर आप प्लस पे आते हो, Unacademy ज्वाइन करते हो तो क्या मिलता है? Daily practice paper, weekly quiz, test series, previous year question, crash course, doubt batch. ठीक है, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं सिर्फ 22,500 में अगर कोड लगाओगे अंकित ईएससी। और इसका प्राइस इस मंथ में बढ़ने वाला है, कब बढ़ेगा अभी ये क्लियर नहीं है, लेकिन बहुत ही जल्दी बढ़ने वाला है, तो जल्दी से Subscription बुक कर लेना वरना बाद में पछताओगे। और अगर आइकॉनिक पे आते हो तो आपको मिलेगा एक पर्सनल कोच जिससे आप अपनी सारी क्वेरी पूछ सकते हो, कैसे तैयारी करनी है, कब करनी है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या छोड़ना है, और आपका वो टाइम टेबल भी बनवाएगा और साइड बाय साइड आपको वो ये भी बताएगा कि आपकी वीकनेसेस क्या हैं आपके टेस्ट के एनालिसिस को देखते हुए। इसका कॉस्ट थोड़ा महँगा है, तो जो बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए बेस्ट है, बट कोड मत भूलना अंकित ईएससी। आज ही से मैंने power systems स्टार्ट किया Unacademy पे और 5 तारीख से डाउट बैच स्टार्ट हो रहा है जिसके अंदर सारे डाउट लिए जाएँगे Unacademy वाले स्टूडेंट्स के। ठीक है, आप पेमेंट कर सकते हो credit, debit card, EMI, net banking, या अगर आपके पास वन टाइम पेमेंट के लिए पैसे नहीं है तो HDFC debit card EMI और बजाज फिनसर्व पे भी डेबिट कार्ड ईएमआई मिलती है, लेकिन कोड याद रखना अंकित ईएससी, अंकित ईएससी। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहां आपको notes मिल जाएँगे, आपको notes डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, सॉरी notes आपको लिखने की जरूरत नहीं है। मशीन के अंदर मैंने सारी डिक्टेशन की थी, लेकिन उससे बेटर मेथड है, उससे फास्टर मेथड है ये, जहाँ मैं अपने बनाए हुए notes आपको सारे देने वाला हूं। और ये मेरा Unacademy प्रोफाइल है, तो आज ही ऐप डाउनलोड करके मुझे फॉलो कर लेना, ताकि जब जब मैं Unacademy पे फ्री क्लास लेता हूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रिकल जंक्शन चैनल सब्सक्राइब कर लेना, इस पे बहुत ऑसम वीडियोस आने वाले हैं, बहुत तगड़े तगड़े कंसेप्ट आने वाले हैं इलेक्ट्रिकल जंक्शन पे। और Kreatryx चैनल को तो सब्सक्राइब करके ही रखो मेरे भाई, क्योंकि इस पे आपका कंप्लीट सिलेबस कवर हो रहा है। Unacademy GATE क्वेश्चन, इस चैनल पे मैं प्रीवियस ईयर के सारे वीडियो सोल्यूशन डाल रहा हूं, मेरी टीम कवर कर रही है, तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, फाउंडेशन अगर आपको बेसिक्स कवर करने हैं इंजीनियरिंग के पहले के, और पाठशाला अगर आपको एनिमेशन से कंसेप्ट सीखना है। ठीक है, तो कल हम लोग मिलेंगे साढ़े चार बजे। थैंक यू एवरीवन. साढ़े चार बजे मशीन के बेसिक्स की थ्योरी और मशीन के क्वेश्चन मैं लगवाऊँगा। थ्योरी भी बताऊँगा, लेकिन थ्योरी सिर्फ उतनी बताऊँगा जितनी एग्जाम के लिए रेलिवेंट है। तो ये क्रैश कोर्स का टारगेट बस गेट रहेगा, तो उसके अंदर उतने थियोरेटिकल कंसेप्ट करेंगे जो एग्जाम के लिए रेलिवेंट है, और मेन फोकस रखेंगे क्वेश्चन कैसे आता है और क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाता है। ठीक है, तो कल शाम साढ़े चार बजे आना ना भूलें। और सभी लोगों की कल क्लास है, भीमा शंकर सर लेने वाले हैं डिजिटल, कामेश सर एनालॉग, मैं मशीन, विशाल सर मैथ्स, ये चार सब्जेक्ट आपके कल लगने वाले हैं। Thank you everybody.